So welcome back to the channel flopRR vlogs. So guys, काफ़ी टाइम से ब्लॉगिंग नहीं हो पा रहा है जस्ट because थोड़ा बहुत बिजी शेड्यूल हो गया था। तो uh, आज मैं बहुत अच्छे इन्फॉर्मेशन के साथ आया हूँ कि अगर आपके पास किसी तरीके का पेट है, जैसे छोटा सा डॉग, कैट, रैबिट या कुछ भी होता है, मेरे पास तो रैबिट है, तो उसको अगर आपको कहीं ले जाना हो, ठीक है, मतलब इन केस बाई ट्रेन और वाया कार अगर ले जाना है, तो किस टाइप का आप बैग खरीद सकते हो, पेट कैरियर किस टाइप का होना चाहिए कि वो अच्छे से आ, मतलब आपके पेट को भी कोई प्रॉब्लम ना हो और आपको भी कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इन सब चीज़ को ही नोटिस कर कर मैंने एक केज मंगाया था। मतलब मुझे नेक्स्ट मंथ कहीं ट्रैवल करना है वाया ट्रेन, तो मैं बताऊंगा कि आप पेट को किस तरीके से ट्रैवल के लिए आ, कैसे आप ले जा सकते हो और क्या-क्या प्रोसीजर रहेंगे, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में बता दूंगा। फ़िलहाल अभी इस ब्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि वो जो केज है उसकी आ, क्या कॉस्टिंग पड़ती है, किस तरीके से फिटिंग करना है और क्या उसका रिव्यू है, और दो अगर रैबिट है तो उसमें कंफर्टेबल रहेंगे या नहीं रहेंगे। मेरे पास वन ईयर का अराउंड वन एंड हाफ ईयर्स के रैबिट हैं जो कि काफ़ी ईजिली फिट हो गए थे। मैं आपको दिखाता हूँ पूरे डिटेल, फिर मैं आपसे मिलता हूँ। ऑलराइट, तो ये है वो पैकेज जो मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है। आप देख रहे होंगे चारों तरफ से भी सील्ड है। तो मैं अभी इसका अनबॉक्सिंग करता हूँ, ओपन करता हूँ और देखता हूँ कि इसमें क्या कैसा है। मतलब मैंने जो ऑर्डर किया था केज वो थोड़ा सा मोटा था, बट इसमें काफ़ी पतला दिख रहा है। I am not sure कि हाँ इसमें वही है या दूसरा है। I don't want to take any risk. तो अभी इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि अंदर क्या है और किस तरीके से वो असेंबलिंग होगा या फिर कैसे डिसेंबल करके रखा है। ये सारे डिटेल्स हम अभी चेक करते हैं इसमें। तो अभी पैकेज खुल चुका है, मतलब काफ़ी अच्छी पैकिंग होती है फ़्लिपकार्ट की, आप सब लोग जानते होंगे। अमेज़ोन से बेटर मुझे फ़्लिपकार्ट का ही पैकिंग लगता है। तो ये रहा वो केज जो कि मैंने ग्रे कलर का ऑर्डर किया था। तो ये हाफ़ है और हाफ़ इसके अंदर है। ओके, तो इसको असेंबल करना होगा आपको। इसको मेड इन चाइना है यहाँ पे, और ये एक हैंडल बार है जिससे आप उठा सकते हो केज को। तो ये एक नॉब डाला हुआ, इसको कट कर देते हैं। इसको कट करने के बाद हम चेक सक उसको निकाल कर चेक करना होगा। ओके, तो इसमें यहाँ पे एक गेट है, आप देख लो अंदर में क्या क्या अवेलेबल है। एक गेट है जो कि आप इसमें फ़िट कर सकते हो, और कुछ नट बोल्ट्स एंड गेज दिए हैं कि आपको नट बोल्ट किस तरीके से कसना है, कैसे उसको अपडेट करना है, मतलब आपको असेंबली किस तरीके से करना है, उसका एसेसरीज भी उसमें दे रखा है कि आपको कैसे, मतलब अलग से, मतलब आपको कुछ टूल्स रखने की ज़रूरत नहीं है, उसमें ऑलरेडी ये चीज़ दिया हुआ है। तो इसको भी ओपन करते हैं और मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें अंदर में क्या क्या अवेलेबल है, देख लो। तो बोल्ट्स हैं और एक एल एन की है जिसके बदले से आप मतलब इसको टाइट कर सकते हो, ठीक है। एक नट और एक बोल्ट, मतलब डाउन करके आप या ऊपर करके कैसे भी इसको असेंबल्ड कर सकते हो। गेट तो काफ़ी ठीक ठाक है जो कि इस तरीके से यहाँ पे फिट आ जाएगा।
ऐसे ही फिट आएगा ये। तो देखो मतलब मैं असेंबलिंग करना शुरू करता हूँ इसका और आपको मैं दिखाता हूँ कि नॉर्मल ये एक एलन की है जिसको लगाकर आपको सिंपल है मतलब इसके साइज़ का ही मिला है आपको। तो टोटल कितने हैं आप देख लो। अभी मैं इसको फिट करने का ट्राई करता हूँ। ये सीधा करके लगेगा, जो ब्लैक आपको दिख रहा है वो बाहर की तरफ रहेगा, जिसे प्रेस करके आप इसको ओपन कर सकते हो, ठीक है। तो अंदर में कुछ खास उतना कुछ हेवी मटेरियल नहीं है। अगर आप टेम्प्रेरी केज लेना चाहते हो कि हाँ मतलब दो साल चार साल चल जाए रैबिट या फिर छोटे मोटे हैमस्टर्स वगैरह के लिए, ये काफ़ी रहेगा, अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे ये फिट आ जाएगा इस छेद में, यहाँ पे इस कॉर्नर पे, और इस कॉर्नर से यहाँ पे ये फिट आएगा। तो अंदर से कुछ इस तरीके से दिखेगा ताकि वेंटिलेशन का इश्यूज़ ना हो और सफोकेशन ना हो आपके पेट को। इसके लिए ये चारों तरफ से ऐसे ओपन है, मतलब आ, हवा डालने के लिए है, मतलब ओपन ऐसा नहीं है कि विजिबल होगा, अंदर से बाहर विजिबल होगा बट बाहर से अंदर विजिबल नहीं होगा, ठीक है। तो ये मेड इन चाइना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये देखो, ये जो गेट है ना, इसके चारों कॉर्नर हैं, इस तरीके से बाहर रहेंगे। तो आप हमेशा ध्यान रखना कि फिटिंग करने से पहले आप इसको मेज़र कर लो। अब मैं इसको लगाने का प्रोसीजर शुरू करता हूँ। जैसे कि आप देख लो, ये नट नीचे मैंने बोल्ट लगाया, ऊपर नट लगाया। अब मैं एल एन के लूँगा, ठीक है। एल एन की ये फिट आ जाएगा, मतलब थोड़ा सा आपको स्टार्टिंग में दिक्कत होगा, मतलब एक दो बार राउंड अगर हो जाता है तो एक बार चेक कर लेता हूँ कि इसी का है या फिर दूसरे का है। ओके, तो थोड़ा सा स्ट्रेट रखना होगा आपको, इसको स्ट्रेट रख कर इस तरीके से थोड़ा सा प्रेस करके ऊपर से इसको कस दिए बस। तो इसी तरीके से आपको एलन की के मदद से पूरा कस लेना है चारों तरफ से। पूरा टाइट मत करना गाइस, कभी भी आप कुछ असेंबल्ड करते हो तो सारे नट बोल्ट एक ही बार में फुल टाइट मत क्या करो, मतलब थोड़ा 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 कर कर लास्ट में सबको फुल टाइट कर सकते हो, जिससे क्या होता है वो एग्जैक्ट लोकेशन पे सेट हो जाता है, ठीक है। तो मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ ताकि आपको टाइम भी बचे और आप पूरा देख भी लो कि किस तरीके से असेंबली किया मैंने।
तो यहाँ पे हो चुकी है असेंबली कंप्लीट, जैसा कि आपने वीडियो में देखा। और ये गेट जो है ब्लैक कलर का, ये हमेशा आगे होगा ताकि आप इसको ओपन कर सकें। इस तरीके से प्रेस करना है और डोर ओपन हो जाएगा। आपको कुछ भी अगर अलग से करना है, जैसे नीचे मान लीजिए पैड बिछाना है या किसी तरीके का बेड रखना है, तो आप रख सकते हो। मतलब हाइट काफ़ी अच्छा है। तो मैं एक बार देखता हूँ दोनों कहाँ घूम रहे हैं मेरे रैबिट, इसमें डाल के मैं चेक करूँगा कि हाँ वो लोग अच्छे से रह पाते हैं या फिर कुछ प्रॉब्लम होता है। ठीक है, तो ये आप हमेशा ध्यान रखना कि ये जो ब्लैक कलर का है ना, ये उतना हार्ड नहीं है। और क्लोज़ करने के वक्त थोड़ा ध्यान देना कि ये जो ऊपर का आपको दिख रहा होगा होल, उसमें वो फिट आना चाहिए, नहीं तो दरवाज़ा ऐसे ही खुला रहेगा और कभी वो बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो ऐसे भी अगर आप बाहर पेट लेके जाते हो तो कवर ही करके रखते हो। तो अब अब लास्ट में जैसा मैंने बताया था कि स्टार्टिंग में आपको कभी भी फुल टाइट नहीं करना होता है, तो अभी लास्ट में फिनिशिंग दे रहा हूँ, मतलब फाइनल टच जो मैंने बताया था आपको कि लास्ट में फुल टाइट करने से प्रॉपर शेप, प्रॉपर असेंबली हो जाता है। इस वीडियो में मैं आपको सारा डिटेल्स बता दूंगा कि इस केज में क्या अलग है, क्या नया है और कैसे असेंबल करना है, कहाँ से मंगाना है। ये सारी चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। इनकेस आपको प्रॉब्लम होता है किसी तरीके का तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ भी सकते हैं मुझसे, कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो। ठीक है, तो मैंने उस वक्त लूज़ ही रखा था क्योंकि मुझे वो गेट फिट करना था और चेक करना था कि किस तरीके से वो ओपन होता है, किस तरीके से क्लोज़ होता है। ठीक है, तो ये सभी नट टाइट हो गए हैं। सो टोटल तीन तीन छः और चार, छः और दो, आठ वोल्ट लगेंगे आपको। तीन तीन साइड में रहेंगे, दो पीछे रहेंगे। टोटल एट वोल्ट नट और इसमें एलन की से मदद से आप इसको टाइट कर लीजिए। तो अभी ये रेडी हो चुका है, मतलब इसमें मैं केज में डाल के आराम से रैबिट को उठा सकता हूँ और चेक कर सकता हूँ कि हाँ मतलब उनका वेट वो ले पा रहा है या नहीं ले पा रहा है। तो मेरे दो रैबिट्स हैं, अराउंड फोर टू फाइव के जी होंगे। नॉट मतलब काफ़ी टाइम से डॉक्टर के पास नहीं गया कंसल्टेंट के लिए, तो मुझे उनका वेट एग्जैक्ट नहीं पता, बट फाइव के जी होंगे मैक्सिमम। तो अगर आपके छोटे पेट हैं, अगर फाइव के जी तक का, तो ईज़िली आप इसमें रख सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है आपको। ठीक है, तो अभी मैं देखता हूँ दोनों कहाँ घूम रहे हैं या सो रहे हैं, तो उनको लेकर आता हूँ और फिर इसमें अंदर डालकर फिर मैं देखता हूँ। ठीक है, तो एक मिनट मैं देख लूँ। तो ये आप दरवाज़ा का ध्यान रखना, मतलब ये ना दोनों साइड से प्रेस करोगे तभी ओपन होगा, अदरवाइज़ ये ओपन नहीं होगा। मतलब दोनों साइड से प्रेस करना है। थोड़ा सा अच्छा मेटल है, जाल जो है वो काफ़ी अच्छा है, मतलब मेटल क्वालिटी इतना भी बुरा नहीं है। तो ये रहा सेटअप रेडी है। अब ये रहा मेरा एक रैबिट, आप देख लो। अब इसको मैं अगर उठाता हूँ, मान लो, देखो ये दोनों रैबिट इसमें फिट आ गए हैं।
ठीक है, तो दो रैबिट के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये लोग सो रहे थे तो काफ़ी टाइम से उठे नहीं हैं, इसलिए ऐसे थोड़ा सा आगे डरे हुए हैं, थोड़ा सा नर्वस हैं। तो निकाल देते हैं इनको बाहर, जाने देते हैं अभी के लिए, फिर इनको इसमें ही रहना है अभी एक दिन दो दिन। तो ठीक है, मतलब ये अच्छा है, दो रैबिट के लिए अच्छा है। और अगर छोटे डॉग छोटे डॉग हैं आपके पास, या छोटा पपी है या फिर कैट है तो उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। ऑलराइट, तो आपने देखा कि वो केज जो था काफ़ी अच्छा था। मतलब अगर दो रैबिट है या एक छोटा सा डॉग है या कैट है तो आप उसके लिए उसका यूज़ कर सकते हो। काफ़ी यूज़फुल केज लगा मुझे as compare to market price. अगर आप ऑनलाइन लेते हो तो चीपेस्ट पड़ता है। मैं ऐसे मार्केट में पूछने गया था तो it was around two thousand, two thousand two hundred वो लोग बोल रहे थे, बट मैंने ऑनलाइन मत परचेज़ किया, मुझे सिर्फ वन थाउजेंड के नीचे का परचेजिंग में आ गया ये। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, अगर आपको यूज़फुल लगता है तो प्रोडक्ट आप मंगा सकते हैं और ले सकते हैं और बेझिझक यूज़ कर सकते हैं। सिंपल असेंबली है, उतना कुछ हार्ड टफ नहीं है यार। और एडिशनल एसेसरीज़ अगर आप लेना चाहते हैं, जैसे कि एक बेल्ट उसमें लगाने का आता है, तो अगर आप वो लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। ऑनलाइन भी मिल जाएगा, ऑफलाइन भी मिल जाएगा, ऑलमोस्ट सेम ही रेट है ऑनलाइन ऑफलाइन का। तो आप परचेज़ करके आराम से अपने पेट को कहीं भी ट्रैवल करने के लिए यूज़ कर सकते हैं उस केज को। देखो एक्चुअली कुछ कुछ अच्छाई है, कुछ कुछ ख़राबी भी है केज में। It's not like कि हाँ सिर्फ प्लस पॉइंट ही होती है, हर चीज़ की एक नेगेटिव पॉइंट्स भी होती हैं। तो आ, मतलब अगर पॉजिटिव केसेस की बात करें तो वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग लगा मुझे और चिप लगा, और दो रैबिट्स के लिए काफ़ी बेस्ट है। मतलब थोड़ा सा डिसअपॉइंट इस बात का लगा कि उसका जो केज का गेट है वो उतना स्ट्रांग नहीं है। मतलब अगर आपके पास कुत्ता बिल्ली जो बाहर निकल के काट सकते हैं या फिर कुछ ऐसे, तो उसके लिए आप उसका यूज़ ना ही करो तो अच्छा है। बट ऑनर साथ में होता है तो वैसे भी वो लोग काम रहते हैं, तो आप यूज़ कर सकते हो। It depends on animals and pets. I will not recommend it for dogs and all, but cat और रैबिट और हैमस्टर इन सब चीज़ों के लिए काफ़ी बेस्ट है ये। I will recommended this for all the small pets, जो भी स्मॉल पेट्स हैं उनके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care and.